प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज हैदराबाद के एलबी स्टेडियम में आयोजित होने वाले पिछड़े वर्गों के स्वाभिमान की बैठक बीसी आत्मा गौरव सभा को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री का सिकंदराबाद के परेड मैदान में होने वाली एक अन्य बैठक में भी भाग लेने का कार्यक्रम है। सुप्रीम कोर्ट ने तमिलनाडु सरकार को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को 19 या 26 नवंबर को पथ संचलन आयोजित करने की अनुमति देने और 15 नवंबर तक संगठन को अपने फैसले से अवगत कराने का निर्देश दिया। जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस दीपांकर दत्ता की पीठ ने राज्य सरकार को यह तय करने के लिए कोई विवेकाधिकार देने से मना कर दिया कि प्रत्येक जिले में एक या दो रैलियों की अनुमति दी जानी चाहिए या नहीं। सूचना आयुक्त हीरालाल सामरिया ने 6 नवंबर को सीआईसी के प्रमुख के रूप में शपथ ली। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने तिरसठ वर्षीय सामरिया को राष्ट्रपति भवन में एक समारोह के दौरान मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में शपथ दिलाई। अब इस नियुक्ति पर राजनीतिक विवाद पैदा हो गया है। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली उच्चाधिकार प्राप्त चयन समिति में विपक्ष के सदस्य एवं कांग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी ने राष्ट्रपति को पत्र लिखकर नाराजगी जताई है। साथ ही आरोप लगाया है कि चयन के बारे में उन्हें पूरी तरह से अंधेरे में रखा गया। अमेरिका में भारतीय मूल के शख्स को अपनी पत्नी की नृशंस हत्या के इल्जाम में दोषी पाया गया है। फ्लोरिडा की एक अदालत ने इस क्रूरता के लिए पति को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। आरोपी और उसकी पत्नी केरल के बताए जा रहे हैं। महिला अमेरिका के एक अस्पताल में नर्स का काम करती थी। उसने पहले पत्नी को सत्रह बार चाकू से ताबड़तोड़ वार किया, फिर डेड बॉडी पर कार चढ़ा दी। हर साल जब भी त्योहारों का सीजन आता है, train की टिकट कंफर्म मिलेगी या नहीं, इस पे सभी यात्री परेशान रहते हैं। महीनों पहले भले ही टिकट बुक करे, लेकिन फिर भी कंफर्म टिकट मिल पाना मुश्किल हो जाता है। इन्हीं परेशानियों को देखते हुए भारतीय रेलवे हर साल special train चलाती है। इस बार भी दिवाली और छठ को लेकर सेंट्रल रेलवे ने 425 ट्रेनों का ऐलान किया है। और ऐसी डेली न्यूज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं।